हाय, मैं saurabh r shinde. देखिए आज हम सीखने वाले हैं इन्वेंटरी मैनेजमेंट। ठीक है, ये जो टॉपिक है वो m.com part 2 के स्टूडेंट के लिए है, mumbai university का। ठीक है, ये जो रेगुलर कॉलेज से कर रहे हैं उनके लिए भी है सेमेस्टर फोर्थ के लिए, और जो, अ, बाहर से मतलब idol से कर रहे हैं उनके लिए भी m.com पार्ट के लिए ये टॉपिक है। और ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इसमें आपको 15 टू 20 मार्क्स का क्वेश्चन 100% पूछा जाता है और ये इजी होता है। आपको अच्छी तरह से वो अगर आपने ये टॉपिक कर लिया तो आपको वो मार्क्स मिल जाएंगे। ठीक है, चलो ये वीडियो तो उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि यहाँ पे ये पूरा टॉपिक मैं अच्छी तरह से आपका कवर करने वाला हूँ। ठीक है, ये वीडियो पूरा देखना ध्यान से क्योंकि यहाँ पे जो बेसिक कंसेप्ट है ये आपकी कवर हो जाएगी पहले ही। ठीक है, देखिए ये पढ़ना क्यों है, उसके ऑब्जेक्टिव क्या है। ये देखिए, ये जो पीडीएफ आप देख रहे हैं ना डिस्प्ले पे, ये mumbai university की जो स्टडी मटेरियल है ना उसकी पीडीएफ, जो बुक प्रोवाइड किया है idol के लिए mumbai university ने, उसमें से ये है। हम क्या करते हैं, ये इसमें से जो पार्ट है वो भी देखेंगे, अ, जो बाकी के पब्लिकेशन की बुक है, सेट पब्लिकेशन, मन पब्लिकेशन, उसमें के भी प्रॉब्लम लेने वाली है। ठीक है, इसलिए बने रहना। देखिए आप, जैसे कि मैंने अभी आप, आपको बताया कि इसमें हम क्या देखने वाले हैं कि इन्वेंटरी के जो टेक्निक है कंट्रोल करने के लिए, मतलब आप देख सकते हैं टॉपिक का नाम तो आपने देख लिया, इन्वेंटरी मैनेजमेंट। इसका मतलब क्या आपको पता है? इन्वेंटरी का मतलब क्या रहता है बोलिए आप, आपको पता होगा क्या रहता है, स्टॉक। इन्वेंटरी मतलब क्या, स्टॉक रहता है। ठीक है, सो स्टॉक का मैनेजमेंट करना, स्टॉक को मैनेज करना, ये इस टॉपिक में हमको पढ़ना है। ठीक है, देखते हैं यही, यही टेक्निक आप इसमें पढ़ेंगे और प्रैक्टिकल प्रॉब्लम भी आप यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि इन्वेंटरी वैल्यूएशन क्या होता है या इन्वेंटरी कंट्रोल क्या होता है, मैनेज क्या करना पड़ता है। ठीक है, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि इन्वेंटरी अगर आप देखिए, आप कौन सी भी आपकी फर्म हो, आपकी कंपनी हो, आप अगर प्रोडक्शन कर रहे हो तो आपको इन्वेंटरी लगेगी, मतलब मटेरियल तो लगेगा लगेगा। ठीक है, सो मटेरियल अगर आपने अच्छी तरह से कंट्रोल किया तो आपकी कॉस्ट क्या होती है, कम हो जाती है, मतलब आपका प्रोडक्ट आप कम प्राइस में बेच सकते हैं। अगर इन्वेंटरी कंट्रोल नहीं हुई, कुछ उसका फ्लेक्सिबिलिटी नहीं, मतलब उसके जो बोलते हैं ना रेट वगैरह आप मैनिपुलेट नहीं कर पाए, अच्छी तरह से कंट्रोल नहीं कर पाए, तो उसकी प्राइस भी बढ़ती या घटती रहेगी, बराबर कि नहीं। उसका असर, सीधा असर आपके प्रोडक्ट के प्राइस पर पड़ेगा। इसलिए ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है, हाँ, कि इन्वेंटरी को कंट्रोल करना, मैनेज करना। ठीक है, यही हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे देखने वाले हैं। आपको पता होगा कि इन्वेंटरी, अ, मतलब स्टॉक, ये तो आपको पता है। अभी किस तरह कौन-कौन सी टेक्निक है इन्वेंटरी कंट्रोल करने की, ये आज हम देखने वाले हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है क्योंकि आपको कोई ये पढ़ाएगा नहीं, मतलब मोस्टली मैं देखता हूँ कॉलेज जो रेगुलर कर रहे हैं उनको भी, या आप किसी भी, कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाओगे तो आपको सीधा सीधा वो क्या करते हैं, प्रैक्टिकल एग्जांपल सिखाते हैं। ये जो ये पार्ट है, इंपॉर्टेंट पार्ट है, टेक्निक वगैरह, ये पढ़ाते नहीं। ज़्यादातर बोल रहा हूँ, कोई पढ़ाता होगा ऐसा नहीं, लेकिन नहीं पढ़ाते। इसलिए मैं क्या करूँगा, मैं पहले ही आपको बताता हूँ, मैं पूरा, मेरा मानना है पहले पूरा समझ लो, जो उसका मीनिंग, इस टॉपिक का पूरा मीनिंग पहले हम समझ लेंगे, उसके बाद उसके प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखेंगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके करियर के लिए। मतलब आप कहाँ पे भी जॉब करने जाओगे तो ये टर्म, ये टेक्निक वगैरह आपको पता होनी चाहिए। हाँ, इसका अच्छा इम्पैक्ट आपको आप पे पड़ेगा। देखिए, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि टेक्निक ऑफ इन्वेंटरी कंट्रोल, मतलब इन्वेंटरी कंट्रोल करने के टेक्निक कौन-कौन से हैं। ये देखिए, फर्स्ट जो टेक्निक उन्होंने दिया हुआ है इधर, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। ये सेम टेक्निक आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, मतलब आपको ये, अ, टी वाई बी कॉम में था। हाँ ठीक है, अगर नहीं याद आ रहा है तो मैं फिर से आपको अच्छी तरह से बताऊंगा। इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी का मतलब क्या, मतलब ई ओ क्यू का मीनिंग क्या। देखिए, इकोनॉमिक मतलब क्या कि आपको, अ, आपको बोलते हैं ना हम, आपके लिए अच्छा, मतलब क्या, आपको कम रेट उसका पड़ेगा। ठीक है, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। देखिए, ऐसी क्वांटिटी, ऐसी आप ऑर्डर क्वांटिटी लेंगे जिससे आपकी क्वांटिटी की कॉस्ट जो रहेगी, ओवरऑल मटेरियल की कॉस्ट रहेगी, वो कम से कम रहेगी। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा। देखिए, अगर, अगर आपने क्या किया, देखिए ध्यान से सुनना और देखना। देखिए, अगर आपको मटेरियल चाहिए, आपने 1000 केजी मटेरियल मंगवाया, 1000 केजी मटेरियल मंगवाया, उसका रेट था 10 पर केजी, बराबर, ऐसा आपको मिला। वही अगर आप क्या करेंगे, 10,000, उसके 10 गुना अगर मटेरियल मंगवाएंगे, किसी का भी आपको ये पता है, ये जनरल रूल है, अगर आप क्वांटिटी में कौन सा भी मटेरियल लेते हो तो आपको रेट कम पड़ता है। इसलिए आपको उन्होंने क्या किया, 10,000 अपने लिया, इसलिए आपको 8.5 में उन्होंने क्या पर केजी के हिसाब से वो मटेरियल दिया। सो आप देख सकते हैं, अगर आपने 1000 ओनली केजी लिया, सो 10 रुपये आपको देना पड़ा पर केजी के लिए। आपने ज़्यादा मटेरियल परचेस किया उससे तो 8.5, सो 1.5 रुपीज़ आपका बच गया, बराबर। सो ये क्वांटिटी भी मैटर करती है। उसके साथ साथ आप अगर दूसरी बात देखेंगे, ये तो क्वांटिटी की हो गई, ठीक है। अगर आपने क्या किया, अगर यहाँ पे देखिए सेम सिचुएशन में आपको यहाँ पे एक ऑर्डर करना पड़ेगा, बराबर, एक ऑर्डर करना पड़ेगा, और ये अगर आपको 10,000 टोटल चाहिए, हाँ, तो आपको 1000 के 10 ऑर्डर करने पड़ेंगे, तो ऑर्डर कॉस्ट भी बढ़ेगा, बराबर। नहीं तो इसका तो ठीक है, आपने 1000 मंगवाया, आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ही बार में अगर 10,000 क्वांटिटी, 10,000 केजी आपने मंगवाया तो उसको कहाँ पे तो स्टोर करना पड़ेगा ना, सो यहाँ पे आपकी स्टोर कॉस्ट भी बढ़ेगी। सो ओवरऑल मेरा क्या मन, देखिए आप ओवरऑल आप अगर सोचेंगे तो ऐसी आपको क्वांटिटी चाहिए, मतलब कम भी नहीं चाहिए, जैसे कि हमने वन थाउजेंड बोला यहाँ पे और टेन थाउजेंड, जैसे कि कम भी नहीं चाहिए और ज़्यादा भी नहीं चाहिए, इसके बीच में कोई वैल्यू, इसमें बीच में ऐसी कोई वैल्यू चाहिए जिसकी कॉस्ट आपको मिनिमम पड़े। ओवरऑल हम जब सोचेंगे तो उसकी कॉस्ट हमको क्या पड़े, मिनिमम पड़े। इसे हम कहते हैं इकोनॉमिकल ऑर्डर क्वांटिटी। ये अच्छी तरह से हम प्रैक्टिकल एग्जांपल में देखने वाले हैं, आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। मुझे क्या बताना ये समझ में आ रहा है ना आपको? हाँ, ऐसी क्वांटिटी, ऐसे आप क्वांटिटी ऑर्डर आपको करना है, आपको मंगवाना है मटेरियल कि उसकी कॉस्ट आपको मिनिमम पड़े। ओवरऑल कॉस्ट, जैसे कि आपने क्वांटिटी मंगवाई, उसको स्टोर करने की कॉस्ट, उसको यूज़ करने की कॉस्ट, सब कॉस्ट एक अच्छी कम से कम कॉस्ट हो, ऐसी क्वांटिटी, इसे हम ई ओ क्यू कहते हैं। ये डिटेल में आप <clears throat> आगे हम देखने वाले हैं। ये फर्स्ट हुआ। अभी देखिए ये वाला उसका फॉर्मूला है, ठीक है। कौन सा फॉर्मूला है? E O Q is equal to under root, ये देखिए अंडर रूट टू इंटू, ये है टू इंटू एनुअल यूजेस। जैसे कि मैंने बोला आपको ए मतलब एनुअल यूजेस मतलब क्या कि आपको साल भर में कितना क्वांटिटी लगता है। मान दो जैसे कि आपको साल भर में, अभी हमने एग्जांपल देखा टेन थाउजेंड के जी लगता है, बराबर टेन थाउजेंड के जी लगता है, तो ए यहाँ पे मिल गया। बाइंग कॉस्ट, बाइंग कॉस्ट का मतलब क्या, ऑर्डरिंग कॉस्ट, मतलब अगर आप ऑर्डर करते हो, कौन सी भी क्वांटिटी ऑर्डर करते हो तो उसके कॉस्ट आपको कितना पड़ता है। आपको पता है ना, आप ऑर्डर करेंगे, जितने ऑर्डर करेंगे उतने कॉस्ट पड़ता है, क्योंकि वहाँ से मटेरियल आएगा, वो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस वगैरह सब लगेगा। सो ऑर्डर कॉस्ट आपकी कितनी है पर ऑर्डर के लिए, ये यहाँ पे आ जाएगी। और उसके बाद ये देखिए divided by cost of carrying one unit express the percentage. अभी ये कैरिंग कॉस्ट का मतलब क्या है, मतलब आप अगर मटेरियल मंगवाते हो, जैसे कि हमने टेन थाउजेंड के जी एक ही बार मंगवाया तो उसको कैरी करना पड़ेगा, साल भर का आपको टेन थाउजेंड के जी लगता है ना, तो उसको कैरी पर करना पड़ेगा, मतलब स्टोर करना पड़ेगा, गोडाउन में स्टोर करना पड़ेगा। उसके लिए आपको कितनी कॉस्ट लगती है, इसे हम कैरिंग कॉस्ट कहते हैं। हाँ, ओवरऑल ये सभी कॉस्ट का आप जब हिसाब करते हो इस फॉर्मूला में डाल के, अभी यही फॉर्मूला नीचे हुए दिया हुआ है, ई ओ क्यू ए टू मतलब two into A into B upon C, यही है, मतलब टू इंटू ए मतलब एनुअल, बी मतलब बाइंग कॉस्ट या इसे ओ कहते हैं ऑर्डरिंग कॉस्ट, अपॉन सी मतलब कैरिंग कॉस्ट। ये आप सॉल्व करेंगे तो आपको यहाँ पे ई ओ क्यू मतलब ऐसी क्वांटिटी मिल जाएगी कि ये ऑर्डर आपने किया तो आपकी कम से कम कॉस्ट लगने वाली है। ठीक है, प्रैक्टिकल एग्जांपल में डिटेल में हम इससे फिर से बात करेंगे, आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा। देखिए ए हो गया हमारा कंप्लीट। ये देखिए अब सेकंड वाला बी, ये है फिक्सिंग लेवल क्वांटिटी कंट्रोल।
फिक्सिंग लेवल, क्वांटिटी कंट्रोल। अभी ये क्या है, मतलब क्या है, लेवल आप फिक्स करते हैं। जैसे कि ये फर्स्ट आप देख सकते हैं इसमें कि मैक्सिमम स्टॉक लेवल, आपको इसके नाम से ही पता चल गया होगा। मैक्सिमम स्टॉक लेवल का मतलब क्या है कि मैक्सिमम क्वांटिटी आपके स्टोर रूम में मैक्सिमम कितना स्टॉक आप रखना चाहिए आपको, इसे हम मैक्सिमम स्टॉक लेवल कहते हैं। मतलब उससे अगर ज़्यादा आप स्टोर में रखेंगे तो आपके लिए दिक्कत आ सकती है, उससे कम रखेंगे तो भी दिक्कत आ सकती है। मैक्सिमम उसका एंड मतलब आपका स्टोर का जो कैपेसिटी है इसे हम मैक्सिमम स्टॉक लेवल कहेंगे। ठीक है, देखेंगे ये भी प्रैक्टिकल एग्जांपल में अच्छी तरह से पूरा हम देखेंगे। आगे बढ़ते हैं, मैक्सिमम हो गया। अब इसका फॉर्मूला भी आप यहाँ पे देख लेना। देखिए आप फॉर्मूला है maximum level is equal to reorder level. ये रीऑर्डर लेवल वगैरह सब मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, रीऑर्डर मतलब क्या कि आपको फिर से ऑर्डर किस लेवल पे पड़ना है, क्वांटिटी यहाँ पे आ गई तो आपको ऑर्डर करना है उसे रीऑर्डर लेवल। उसके बाद minimum consumption into minimum lead time ये आपको निकालना है, उसके बाद प्लस रीऑर्डरिंग क्वांटिटी। ठीक है, ये देखेंगे हम आगे किस तरह से ये कैलकुलेट करना है, ये बाकी के टर्म भी हमको अभी भी देखना है आगे। ये फॉर्मूला है उसका, मतलब मैक्सिमम ऑर्डर लेवल का। देखिए दूसरी ये ए हो गया, अभी बी देखिए मिनिमम स्टॉक लेवल, मतलब आपके पास मिनिमम कितना स्टॉक चाहिए। आपके पास स्टोर है, सो आपके स्टोर में कितना मिनिमम स्टॉक रहना ही रहना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। सो इसे हम मिनिमम स्टॉक लेंगे। अगर मैक्सिमम आपके पास 1000 केजी की कैपेसिटी है, सो मिनिमम उस आपके कंपनी के प्रोडक्शन के हिसाब से रहेगा। मान लीजिएगा 10,000 केजी मटेरियल आपको मिनिमम चाहिए आपके गोडाउन में, सो ये मिनिमम लेवल हुआ और ये मैक्सिमम लेवल हुआ। ठीक है, कंपनी के हिसाब से अलग-अलग लेवल हो सकते हैं। ठीक है, कंपनी के हिसाब से वो चेंज होती है। अभी ये आपने देखा मिनिमम लेवल, उसका भी फॉर्मूला आप यहाँ पे देख सकते हैं। Minimum level is equal to reorder level, बराबर reorder level minus average uses into average lead time. ठीक है, समझ में आ रहा है ना आपको? चलो ये फॉर्मूला भी, ये एग्जाम्पल भी हम देखने वाले आगे, डोंट वरी। देखिए जैसे कि अभी मैंने बोला आपको मिनिमम हुआ, मैक्सिमम हुआ, अभी रीऑर्डर लेवल। अभी ये रीऑर्डर लेवल क्या है सर? देखिए जैसे कि एक मैक्सिमम लिमिट है और एक मिनिमम लिमिट है, उसके बीच ऐसी लेवल होनी चाहिए, ऐसी लेवल रहती है जहां पे अगर आपका स्टॉक आ जाता है तो आपको फिर से ऑर्डर करना पड़ता है नया स्टॉक। समझ में आ रहा है ना? जैसे कि अभी हमने देखा मिनिमम लेवल आपका टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड के जी था और मैक्सिमम लेवल था वन थाउजेंड के जी। ठीक है, सॉरी टेन थाउजेंड के जी था और, अ, मैक्सिमम वन थाउजेंड के जी हो, सॉरी वन लाख के जी ये आपका मैक्सिमम था। सो उसके बीच में कुछ ऐसा हम मान लेते हैं यहाँ पे फोर्टी, फोर्टी थाउजेंड के जी पर अगर आपका मटेरियल आ जाता है तो आपको रीऑर्डर करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने रीऑर्डर नहीं किया तो आगे जाके दिक्कत हो सकती है आपके प्रोडक्शन में, आपके लिए स्टॉक कम पड़ सकता है। ऐसी लेवल, इसे हम रीऑर्डर लेवल कहेंगे। मतलब अगर फोर्टी थाउजेंड पे अगर आपका स्टॉक आ जाता है आपके स्टोर रूम में, तो आपको फिर से नया स्टॉक खरीदना पड़ेगा, परचेस करना पड़ेगा। ठीक है, इसे हम रीऑर्डर लेवल कहते हैं। ये हो गया सर, इसका फॉर्मूला भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर से बताना चाहूँगा, ये पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, ये यूनिवर्सिटी का जो आपका बुक है, idol के स्टूडेंट का बुक है, वो ये पीडीएफ वो है, साइट पे भी मिल जाएगी, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने की कोशिश कर दूंगा इसकी लिंक। ठीक है, देखिए जैसे कि अभी मैंने बोला रीऑर्डर लेवल, उसमें है maximum uses into maximum lead time और minimum level plus consumption during the lead time. ये कैसे सॉल्व करना है फिर से मैं बताना चाहूँगा, ये हम आगे देखने वाले हैं प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के तौर पर। ये फिलहाल आप इसका मीनिंग जान लो, इसका जो कोई इम्पोर्टेंट है क्यों, या उसका मीनिंग पूरा हम समझ लेते हैं क्या क्या है। हाँ, आपको याद रहना चाहिए, सब अच्छी तरह से सुन लो और अच्छी तरह से स्टडी कर लो। अभी ये देखिए आप डेंजर लेवल, अब ये डेंजर लेवल का मतलब क्या है, इसके नाम में भी है डेंजर, मतलब अगर इस लेवल से स्टॉक कम हो जाता है तो डेंजर है आपके लिए, आपका प्रोडक्शन टोटली बंद हो सकता है, टोटली आपका प्रोडक्शन रुक सकता है। ऐसी लेवल, इसे हम डेंजर लेवल। इस पे अगर आपका डेंजर लेवल पे स्टॉक आता है तो इमीडिएटली आपको एक्शन लेना पड़ेगा और स्टॉक परचेस करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है आपको, इसे डेंजर लेवल। जैसे कि मिनिमम लेवल मान लो टेन के जी है, मतलब टेन थाउजेंड के जी है, सो इसके नीचे आया, मिनिमम लेवल के नीचे आया अगर स्टॉक, मतलब एट थाउजेंड के जी वगैरह हो गया, तो इसे हम डेंजर लेवल या फाइव थाउजेंड के जी वगैरह आप मान सकते हैं, ये डेंजर लेवल। समझ में आ रहा है आपको? ठीक है, दूसरी बात ये हो गया। अभी ये हमारे लेवल कंप्लीट यहाँ तक हो गया। हमने कौन कौन सा लेवल देखा आप फिर से बताना। पहले तो हमने देखा मैक्सिमम लेवल, उसके बाद मिनिमम, उसके बाद रीऑर्डर और उसके बाद डेंजर, टोटल चार लेवल। अभी आगे देखिए, ये दूसरा टेक्निक है। अभी पहला टेक्निक हमने ईओक्यू देखा, दूसरा टेक्निक हमने ऑर्डर लेवल देखा, उसमें चार ऑर्डर देखे थे, लेवल्स देखे थे। अभी ये तीसरा वाला है एबीसी एनालिसिस। अभी ये एबीसी का मतलब क्या है सर? देखिए एबीसी का मतलब क्या है कि एबीसी ये टेक्निक है आइटम को, मतलब आपके स्टॉक को कंट्रोल करने की या उसकी वैल्यूएशन करने की एक टेक्निक है एबीसी, एबीसी, ठीक है, एनालिसिस करने की। सो एबीसी मतलब ए, बी और सी, थ्री टाइप्स ऑफ स्टॉक रहते हैं, तीन टाइप के स्टॉक रहते हैं। जैसे कि ए का मतलब क्या है, ए का मतलब ए क्लास में क्या रहता है, स्मॉल परसेंटेज बराबर, वो स्मॉल परसेंटेज परसेंटेज में रहेंगे, लेकिन total amount but having higher value, मतलब उसकी क्वांटिटी कम रहेगी लेकिन उसकी जो वैल्यू है, उसकी प्राइस बोलते हैं हम, वो ज़्यादा रहेगी। जैसे कि, जैसे कि सोच लो आप, आप मान लो अगर कोई भी चीज़ पार्ट रहता है, कौन सी भी आपकी कंपनी, आप मोबाइल मैन्युफैक्चर कर रहे हो तो आपका कुछ ऐसे पार्ट रहेंगे वो कम रहता है, उसकी क्वांटिटी कम लगती है आपको, लेकिन उसका जो प्राइस है वो ज़्यादा है। ठीक है, अगर मान लो आपके पास गोल्ड, गोल्ड का कोई पार्ट है, गोल्ड आपको लगता है आपके प्रोडक्ट में, सो उसकी क्वांटिटी कम रहेगी लेकिन उसकी प्राइस ज़्यादा है, सो वो ए क्लास में आएगा। समझ में आ रहा है? हाँ। दूसरा क्लास रहता है बी क्लास। अभी ये बी क्लास क्या है सर? सो देखिए आप, more percentage of total but having medium value, मतलब एवरेज उसकी क्वांटिटी भी ज़्यादा रहेगी लेकिन उसकी वैल्यू मीडियम रहेगी, ज़्यादा भी नहीं कम भी नहीं। ऐसे जो कोई आइटम आएगा वो बी क्लास में जाएगा। और सी क्लास में क्या जाएगा? High percentage of total items, मतलब उसके परसेंटेज ज़्यादा है, मतलब वो क्वांटिटी उसकी ज़्यादा है लेकिन उसकी प्राइस वैल्यू क्या है, कम है। समझ में आ रहा है ना? इजी है ना? एबीसी में हमने देखा ए मतलब क्या, उसकी क्वांटिटी कम रहती है लेकिन उसकी प्राइस ज़्यादा रहती है। बी में हमने क्या देखा, उसकी क्वांटिटी ज़्यादा रहती है, उसकी प्राइस एवरेज रहती है। ठीक है, और सी में हमने क्या देखा, उसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रहती है, high percent of total items but having low value, मतलब उसकी वैल्यू कितनी क्या रहती है, कम रहती है। ठीक है, जैसे कि आप मान लो एग्जाम्पल लेते हैं हम गोल्ड, गोल्ड ए में आएगा, उसकी क्वांटिटी कम रहेगी लेकिन उसकी वैल्यू ज़्यादा रहेगी। सिल्वर उसकी क्वांटिटी भी ज़्यादा रहेगी, उसका जो प्राइस है वो भी मीडियम रहेगा। मान लेते हैं हम एग्जाम्पल के तौर पर आपके फैक्ट्री के हिसाब से, आपके प्रोडक्शन के हिसाब से वो अलग-अलग आइटम हो सकते हैं। सी क्लास में हम मान लेते हैं कि आपका स्टील आएगा, स्टील की क्वांटिटी तो ज़्यादा रहती है लेकिन उसकी वैल्यू कम रहती है। समझ में आ रहा है आपको? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये टेक्निक तो आपको समझ में आएगा, ए बी सी एनालिसिस। ठीक है, सी हुआ। तीन टेक्निक्स हमने अभी अभी देखा। अभी ये डिटेल में आप एक बार पढ़ लेना, आपको समझ में आ जाएगा कौन सा अभी मैंने बोला, सभी टेक्निक्स। ठीक है, ये जो मैं बता रहा हूँ ना, आपके, आपका नॉलेज भी बढ़ जाएगा। अभी ये एग्जाम्पल भी आप देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि मैंने अभी बताया आपको, उसके हिसाब से उन्होंने एक एग्जाम्पल दिखाया है, मतलब हाई वैल्यू आइटम ए, मतलब उसके परसेंट क्वांटिटी कम है, देखिए आप, लेकिन उसकी वैल्यू ज़्यादा है, बराबर। मीडियम में उसकी क्वांटिटी कम है, उसकी वैल्यू क्वांटिटी, और देखिए क्वांटिटी और वैल्यू इक्वल इक्वल दिख रही है यहाँ पे, और लो में उसकी क्वांटिटी ज़्यादा है लेकिन वैल्यू कम है। समझ में आ रहा है आपको? इस तरह इसका एनालिसिस किया जाता है एबीसी में। चलो देखेंगे आगे इसका एग्जाम्पल भी। अभी ये वाली देखिए, फोर्थ वाला परपेचुअल इन्वेंटरी सिस्टम। अभी ये क्या है सर? ये देखिए परपेचुअल इन्वेंटरी सिस्टम मतलब क्या कि यहाँ पे ना आप फिजिकली, फिजिकली स्टॉक को वेरीफाई करते हैं।
जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बिन कार्ड्स, स्टोर लेजर, हाँ, continuous stock taking, physically perfection inventory वगैरह। मतलब आप लिखे, मतलब बिन कार्ड वगैरह, आपको पता है ये टर्म आपने टी वाई बी कॉम में भी पढ़ा था। आप स्टॉक का वैल्यूएशन क्या करते हैं, वहाँ पे स्टोर रूम में जाते हैं, फिजिकली चेक करते हैं कि बाबा इतना स्टॉक हमारे पास है, इतना यहाँ पे गया, इतना यहाँ पे है, सब वैल्यूएशन करते हैं। इसे हम परपेचुअल इन्वेंटरी सिस्टम कहते हैं। समझ में आ रहा है आपको? हाँ, जैसे कि एग्जांपल है बिन कार्ड, स्टोर लेजर आप मेंटेन करते हैं और कंटिन्यूस स्टॉक टेकिंग करते हैं, फिजिकली वेरिफिकेशन। समझ में आया आपको परपेचुअल इन्वेंटरी सिस्टम? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। देखिए ये क्या है, एच एम एल क्लासिफिकेशन। जैसे कि अभी ए बी सी हमने देखा वैसा ही है H M L, high medium low. देखिए जैसे कि अभी मैंने आपको बताया हाई यूनिट्स, मीडियम यूनिट्स और लो यूनिट्स के हिसाब से, आइटम के हिसाब से आप उसका क्लासिफिकेशन करते हैं, इसे हम एच एम एल कहते हैं। बाकी इसमें कुछ नहीं है, हाई मीडियम और लो। उसकी वैल्यूज, जिसकी वैल्यू हाई रहेगी वो हाई में आएगा ए बी सी के हिसाब से ही, उसकी जिसकी मीडियम रहेगी वो मीडियम में आएगा, जिसकी लो प्राइस रहेगी वो एल में आएगा, उसके हिसाब से। आप ये भी देखिए, आप एफ वाला एफ एस एन, ये भी वैसा ही है। इससे एफ का मीनिंग क्या है, फास्ट मूविंग, एस का मीनिंग है स्लो मूविंग और एन का मूविंग, एन का मीनिंग है नॉन मूविंग। आपके देखिए आप आपके जो स्टॉक रहते हैं, मतलब आपका मटेरियल रहता है, उस पर डिपेंड रहता है एफ एस एन एनालिसिस। अब देखिए आपका जो स्टॉक रहेगा, जो फास्ट मूविंग रहेगा, अभी ये सर फास्ट मूविंग क्या है, तो देखिए जैसे कि कुछ ऐसा मटेरियल आपको चाहिए प्रोडक्शन के लिए, उसका मूविंग फास्ट है, मतलब लगातार आपको वो चाहिए चाहिए, समझ रहे हैं आप। अगर डेयरी आपका फॉर्म हो तो दूध तो चाहिए ना, तो वो फास्ट मूविंग है, ठीक है। दूसरा है स्लो मूविंग। स्लो मूविंग मतलब क्या कि उसको लगता है आप, आपके प्रोडक्ट में वो भी आपको एसेंशियल है लेकिन इतना नहीं, हाँ स्लो मूविंग में आएगा। नॉन मूविंग आपको उतना एसेंशियल नहीं है, नो मूविंग, वो नो मूविंग में आएगा। समझ में आ रहा है आपको? हाँ, इस तरह से आप कैटेगरी कर सकते हैं, ठीक है। आ, देख सकते हैं आप एफ एस एन एनालिसिस का मीनिंग हमने देख लिया, फास्ट मूविंग, स्लो मूविंग और नो मूविंग, ठीक है। देखिए आप आगे देखिए आप वी ई डी क्लासिफिकेशन। अभी सर ये क्या है वी ई डी क्लासिफिकेशन? जैसे कि देखिए आप वी, वी का यहाँ पे मीनिंग है वाइटल, दूसरा ई का मीनिंग है इसेंशियल और डी का डिजायरेबल। देखिए जैसे कि वाइटल बड़ी मात्रा में अगर आपको कुछ लग रहा है, मतलब प्रोडक्ट चाहिए, मतलब मटेरियल चाहिए, तो वो वाइटल में आएगा। इसेंशियल मतलब ज़रूरी है ये प्रोडक्ट, ये जो मटेरियल है जो इम्पोर्टेंट है उसे इसेंशियल में आएगा और डिजायरेबल वो लगता है, मतलब ये प्रोडक्शन के लिए ये मटेरियल डिजायरेबल है, ये चाहिए है, तो उसे हम डिजायरेबल में डाल देंगे। इस तरह से हम क्लासिफिकेशन कर सकते हैं वी ई डी में। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको? चलो आगे बढ़ते हैं। देखिए अब ये हमने अभी देखा, उसके बाद ये वाला भी देखिए एच वाला, मतलब जस्ट इन टाइम। ये देखिए जी आई टी इसे हम कहते हैं क्लासिफिकेशन जस्ट इन टाइम। ये टेक्निक फर्स्टली आपको मैं बताना चाहूँगा टोयोटो मोटर्स ने यूज़ किया था, यहाँ पे भी मेंशन किया, ये देखिए यहाँ पे भी इन्होंने मेंशन किया है Toyota Motors has first time suggested. मतलब क्या, आपको ये क्या करती कंपनी, आप परचेस करेंगे मटेरियल स्टोर में रखेंगे उसके बाद फैक्ट्री में जाएगा, ऐसा कुछ नहीं करती। जस्ट इन टाइम मतलब सीधा सप्लायर से आपके फैक्ट्री में आ जाएगा। हाँ, समझ में आ रहा है? जस्ट इन टाइम, जब आपको प्रोडक्शन करना है उस टाइम सप्लायर आपको मटेरियल भेजेगा टाइम के हिसाब से और आप वो प्रोडक्शन करोगे जस्ट इन टाइम। इसे हम क्या कहेंगे, G J I T, just in time. किसने यूज किया था फर्स्ट टाइम? टोयोटा मोटर्स ने। हाँ, समझ में आ रहा है आपको? जैसे कि इसका मीनिंग समझ में आया ना मैं क्या बोल रहा हूँ, मतलब जो सप्लायर है आप कहाँ से तो परचेस करोगे ना मटेरियल आपके जो प्रोडक्शन के लिए लगता है वो वो आप सप्लायर क्या करेगा, सीधा सीधा उसके वो सप्लाई करेगा आपके फैक्ट्री में और वो प्रोडक्शन के लिए यूज होगा। जिस टाइम में आपको मटेरियल चाहिए उस टाइम वो सप्लाई कर देगा। इसे हम जस्ट इन टाइम कहते हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको? ठीक है, चलो ये तो हो गया। अभी ये वाला देखिए इन्वेंटरी टर्नओवर रेशो, ये एक कंसेप्ट है, यहाँ पे ये भी आपको मोस्ट ऑफली प्रैक्टिकल एग्जांपल में पूछा जाता है। ये देखिए इन्वेंटरी टर्नओवर रेशो का फॉर्मूला क्या है, ये टीवा में भी आपने पढ़ा है। Cost of goods sold upon average total inventories, ये तो आपको पता है। उसके हिसाब से अलग अलग यहाँ पे थोड़े से फॉर्मूला आपको मिल जाएंगे, जैसे कि W I P work in progress turnover ratio, cost of goods sold upon average inventory of finish goods. हाँ, इस तरह आप देख सकते हैं यहाँ पे अलग अलग हिसाब से वही रेशो है, लेकिन उसके उसमें से डीप में आपको यहाँ पे पूछा गया है, क्योंकि आप एडवांस एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ रहे हो, आप m.com के स्टूडेंट हो, एडवांस पढ़ रहे हो, अभी बीकॉम का हो गया सब वहाँ पे एवरेज था, ठीक है, अभी आप एडवांस लेवल पढ़ रहे हो, प्रैक्टिकल बेसिस पे सब पढ़ रहे हो, ठीक है, इसलिए पूरा ध्यान से पूरा ध्यान से ये सब देखना, सुनना और स्टडी करना, हाँ, आपके लिए आगे आपके फ्यूचर के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये देखिए weekly inventory of finish goods on hand, finish goods upon weekly sales, इस तरह आप देख सकते हैं ये अलग अलग फॉर्मूला है अलग अलग आइटम के लिए, ठीक है। देखिए आप पूरा आप पढ़ सकते हैं अच्छी तरह से। इसका मीनिंग मेरा कुछ नहीं, इन्वेंटरी टर्नओवर रेशो मतलब क्या, ये मैं आपको बताना चाहूँगा। इन्वेंटरी टर्नओवर रेशो का मतलब क्या रहता है कि जो इन्वेंटरी आपके पास है, आपके पास जो स्टॉक है उसका टर्नओवर कितना होता है। मतलब एक मान लो आप एक साल में कितनी बार यो उसको परचेस करते हो, कितनी बार उसको क्या करते हो, परचेस करते हो, यूज करते हो, इसे हम इन्वेंटरी टर्नओवर रेशो कहते हैं। समझ में आ रहा है आपको? इस तरह से ये पूरा जो थ्योरी पार्ट था ये हमने देख लिया। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात देखिए आप, जैसे कि मैंने बताया आपको ये मिल जाएगी पीडीएफ। और दूसरी बात, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रख दो, क्योंकि जो आगे की वीडियो है आपको जल्दी से मिल जाएंगे। और दूसरी बात, इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हो प्रैक्टिकली, मतलब प्रैक्टिकली या सीधा मुझसे आप पढ़ना चाहते हो, रेगुलर बैच ज्वाइन करना चाहते हो, तो मुझे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर मैं यहाँ पे आपको देना चाहूँगा eight zero five five nine six nine four five zero. मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा। हाँ, व्हाट्सअप पे आप पूछ सकते हैं कैसे मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ। हाँ, आप रेगुलर बैच हमारी ज्वाइन कर सकते हैं। या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डिटेल दिया हुआ है। आपकी फ़ीस एकदम नॉमिनल है, इतने कम फीस में कोई भी आपको पढ़ाने वाला नहीं है, ठीक है। और आप देख ही सकते हो मेरा पढ़ाना कैसा है, आपको अगर समझ में आ रहा है तो हम आप मुझसे जुड़ सकते हो। अगला वीडियो का भी लिंक मैं देने की कोशिश करूँगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर लो। ये जो प्रैक्टिकल एग्जांपल आप देख रहे हैं ये हम अगले वीडियो में देखेंगे, क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए, आप भी बोर हो जाओगे, ठीक है। चलो, thank you.